हेलो डियर फ्रेंड, मैं Mukesh Mistri और मैं आपको आज का सेशन में Soil texture के बारे में बताऊंगा। टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है और वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। और फ्रेंड, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे मेरे इसी तरह के आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए आज का जो सेशन है देखते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे Soil texture। तो Soil texture क्या बताता है कि soil texture refer to the relative properties of various type of soil particles. ठीक है, क्या बता रहे हैं कि आपका जो Soil texture है वो relative properties of various type of soil particle. और सॉइल पार्टिकल्स कई टाइप का सॉइल होता है, चाहे आपका सैंड हो सकता है, ग्रेवल हो सकता है, कॉर्स हो सकता है, फाइन हो सकता है, क्ले हो सकता है, सिल्ट हो सकता है। इतने सारे जो आपका प्रॉपर्टीज़ होते हैं उनके बारे में हम लोग अध्ययन करते हैं, स्टडी करते हैं किसमें, Soil texture के अंतर्गत। ठीक है, देन आगे it is refer to the size of soil particles. और ये किस चीज़ को रिफर करता है, सॉइल के साइज को रिफर करता है। ठीक है, याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। And then next it is basic property of soil. और सॉइल का यहाँ एक सामान्य एक बेसिक एकदम सिंपल सा एक प्रॉपर्टी है, क्या है, it's can not be change. और ये क्या होते हैं, चेंज नहीं होते हैं। जो Soil texture होता है कभी भी चेंज नहीं होता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है। ठीक है, ऑप्शन में दे देंगे कि आपका चेंज होता है, नहीं चेंज होता है। ठीक है, बोथ भी दे देंगे। ठीक है, तो सब सोचते हैं कि यार टेक्सचर है तो चेंज हो सकता है, बट ऐसा नहीं होता है। जो टेक्सचर होता है कभी भी चेंज नहीं होता है। आपका जो स्ट्रक्चर होता है वो चेंज होता है, बट टेक्सचर चेंज नहीं होता है। देन नेक्स्ट आगे इन फील्ड कंडीशन, यदि फील्ड की अवस्था में हम लोग देखें Soil texture को इस जनरली डिटरमाइन करते हैं हम लोग फील्ड मेथड द्वारा। फील्ड के कंडीशन में जो आप सॉइल का जो टेक्सचर है उसका डिटरमाइन, उसका जो निर्धारण करते हैं कौन सा मेथड से बोलेंगे तो फील्ड मेथड से उसका डिटरमाइन किया जाता है। ठीक है, देन नेक्स्ट आगे मैकेनिकल एनालिसिस ऑफ सॉइल। ठीक है, Soil texture के अंदर क्या करते हैं, मैकेनिकल एनालिसिस करते हैं सॉइल का। ठीक है, it is the process of determine, यह एक प्रोसेस होता है, एक प्रक्रिया होता है डिटरमाइन माने निर्धारण करने के लिए किस चीज़ का, तो the amount of soil separate. Soil separate मतलब अलग अलग होना। ठीक है, सेपरेट। ठीक है, below two M M diameter. ठीक है, दो से दो एम एम डायमीटर से जो नीचे जो पार्टिकल्स होंगे, ठीक है, उनका अलग सेपरेट मतलब अलग अलग, एक टाइप का नहीं है, कई टाइप का होता है। बोलते हैं ना जैसे सैंड सिल्ट क्ले, तो इनका जो सभी के अलग अलग है, सभी का जो डायमीटर है वो आपका दो से कम ही होता है, दो एम एम से कम होता है। इसीलिए बोला जाता है कि मैकेनिकल जो एनालिसिस होते हैं उसमें डिटरमाइन करते हैं अमाउंट ऑफ सॉइल सेपरेट, जो सॉइल का सेपरेट होता है मतलब अलग अलग, क्योंकि किसी का साइज सैंड सिल्ट थोड़ी ना एक साइज का होता है, सबका अलग अलग होता है, सेपरेट मतलब अलग अलग। ठीक है, उन और जिसका जो, अ, डायमीटर होंगे वो आपका कितना दो एम एम से कम होना चाहिए। ठीक है, तो उसमें हम मैकेनिकल एनालिसिस करते हैं। देन आगे it's help determine the soil texture classes.
और ये क्या करता है, हेल्प करता है किस चीज़ का डिटरमाइन करने में, तो Soil texture के डिटरमाइन करने के लिए भी हेल्प करता है। Then next आगे द इंटरनेशनल पिपेट, ठीक है, एंड बायोकस हाइड्रोमीटर मेथड। ये जो दो मेथड है, एक इंटरनेशनल पिपेट और एक जो बायोकस जो हाइड्रोमीटर जो मेथड है, और मोस्ट कॉमन, बहुत ही कॉमन मेथड है for mechanical analysis of soil separate, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, दोनों मेथड को याद रखेंगे। Then next आगे the international pipette method is base, और जो आपका इंटरनेशनल पिपेट वो किसके बेसिस पे बने होते हैं, द प्रिंसिपल ऑफ सेडिमेंटेशन, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। Then next आगे बात करें कि soil texture classes of soil is determined by triangular diagram, और सॉइल का जो टेक्सचर का जो क्लासिफिकेशन होते हैं उसको किससे डिटरमाइन करते हैं, तो ट्रायंगल डायग्राम। तो इसको हम नीचे दिखाएंगे कि किस किसका जो डायग्राम होता है, ठीक है। तो आपका सबसे पहले देखते हैं टेक्सचर क्लासेस, ठीक है, उससे पहले हम लोग ट्रायंगल जो डायग्राम है टेक्सचर है उसको देख लेते हैं। तो ये देखिए, ये आपका ट्रायंगल, नाम से ही आप समझ में ट्रायंगल, ठीक है। इसमें टोटल बार आपका बारह सोइल के क्लास में बांटा गया, ठीक है। ये आपका क्ले हो गया, ये आपका सिल्ट हो गया, ठीक है। और नीचे देखेंगे तो वो आपका सैंड, सिल्ट और क्या हो जाएंगे, नीचे सैंड हो जाएंगे, ठीक है, याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आपका इस साइड में हो जाएगा सिल्ट इतना, और इस साइड में क्ले, और नीचे आपका सैंड हो जाएगा। टोटल इसमें बारह जो क्लासेस है, ठीक है, देखते गिनते चलिए। एक आपका क्ले हो गया, दूसरा आपका सैंडी क्ले हो गया, तीसरा आपका सिल्ट क्ले हो गया, चौथा आपका क्ले लोम हो गया, पांचवा आपका सैंडी क्ले लोम हो गया, देन आगे आपका आ, सिल्ट क्ले लोम हो गया। तो कितना हो गया, एक दो तीन चार पाँच छः हो गया, ठीक है, और छः बचा अभी भी। और नेक्स्ट आपका लोम सात, सिल्ट लोम आठ, सिल्ट आपका नौ, ठीक है, दस ग्यारह बारह, ठीक है। तो आपका आ, दस में कौन है, सैंडी लोम, और ग्यारह में लोम सैंड, और लास्ट में आपका सैंड। बट इसमें से मेन आपका जो तीन है सबसे इम्पोर्टेंट है और उसी का स्टडी किया जाता है, ठीक है। एक आपका सैंड, एक आपका सिल्ट, और एक ऊपर हम लोग देखे हैं क्ले, ठीक है, ये आपका क्ले। तो इस तीनों का हम लोग स्टडी करते हैं, तीनों ही सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देन आगे चलते हैं हम लोग।
ठीक है, आगे हम लोग देख रहे थे टेक्सचर क्लासेस। ठीक है, जो टेक्सचरल जो क्लासेस होते हैं टोटल बारह टेक्सचर क्लासेस। ठीक है, हम लोग देख लिए जो ट्रायंगुलर होते हैं उसमें टोटल बारह है। ठीक है, but main three sand, silt और क्ले, जो आपका तीन थे, एक ऊपर में क्ले था, एक इधर सैंड था, एक सिल्ट था कोने में। ठीक है, इस प्रकार से डायग्राम था, यहाँ पे सैंड, ठीक है, यहाँ पे आपका क्ले था, यहाँ पे सैंड, यहाँ पे आपका सिल्ट था। तो इन ट्रायंगल जो होते हैं इस बेसिस में हम लोग इसका स्टडी करते हैं। सो, तीन जो मेन है उसके बारे में देखते हैं, एक सैंडी सॉइल, एक सिल्ट सॉइल, एक क्ले सॉइल। सैंडी सॉइल किसको बोलेंगे? Soil contain more than 85% sand. ऐसे सॉइल होंगे जिसमें पचासी परसेंट से ज़्यादा उसमें सैंड का कंटेंट रहेंगे, उसको हम बोलेंगे sandy soil. Then silt soil किसको बोलेंगे? जब when more than 85% silt, जब किसी सॉइल में 80% से ज़्यादा सिल्ट होंगे तो उसको हम सिल्ट सॉइल बोलेंगे। एंड then clay soil कब बोलेंगे? More than 40% of clay, जब किसी सॉइल में 40% से ज़्यादा यदि क्ले हो रहा है तो उसको हम क्ले सॉइल बोलेंगे। ठीक है, देन नेक्स्ट आगे clay soil have highest pore space than other. और ये दो जो है सैंड सिल्ट, इन लोगों के कंपैरिजन में जो आपका क्ले सॉइल होते हैं इसमें जो पोर स्पेस होते हैं सबसे ज़्यादा होते हैं, छोटे छोटे जो छिद्र होते हैं सबसे ज़्यादा आपका क्ले सॉइल में होते हैं। ठीक है, देन नेक्स्ट आगे हम लोग ट्रायंगल भी देख चुके हैं। ठीक है, ये आपका ट्रायंगुलर हो गया। ठीक है, देख सकते हैं नीचे भी Soil texture triangular showing the बारह मेजर आपका जो टेक्सचर क्लासेस है। ठीक है, uh, उसके बाद है कुछ बेसिस। ठीक है, किसके बेसिस पे कुछ बांटा गया आपका सॉइल को। ठीक है, classification of soil particles, soil के साइज के आधार पर उनको कई भागों में डिवाइड किया गया। ठीक है, इस, इसके नीचे हम क्लासिफिकेशन और इसके नीचे उसका जो साइज है वो हम लोग पढ़ेंगे डायमीटर को एम एम में। ठीक है, और ये आपका किसके बेसिस पे बांटा गया है, तो I S S S means Indian Society of Soil Survey के बेसिस पे इसको डिवाइड किया गया है। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जो पार्टिकल साइज है एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, तो सबसे पहले हम देखेंगे ग्रेवल। ठीक है, ग्रेवल मीन्स कंकड़, जो कंकड़ पत्थर होता है उसके जो साइज होते हैं वो आपका दो एम एम से ज़्यादा होते हैं। ठीक है, कॉर्स सैंड में आपका 0.2 से 2 एम एम तक होता है, इसका सभी का यूनिट आपका एम एम में है। ठीक है, याद रखेंगे। देन नेक्स्ट फाइन सैंड, जिसका साइज 0.02 से 0.2 तक है। सिल्ट का साइज आपका 0.02 से 0.002 है और क्ले सोइल का आपका less than 0.002 M M है। ठीक है, ये साइज सभी का याद रखेंगे। Gravel, coarse sand, fine and silt and clay बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देन नेक्स्ट आगे इसके अलावा Soil texture में कुछ और आता है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, loamy soil, heavy soil, light soil. ठीक है, तो लोमी सॉइल क्या होते हैं, this Are best for agriculture production. Loamy soil बहुत ही उत्तम माना जाता है कृषि के प्रोडक्शन के लिए, उत्पादन के लिए सबसे अच्छा लोमी सोइल को मानते हैं। अब क्यों मानते हैं, इसका भी रीज़न, स्पेशली सैंडी लोम, ठीक है। अब क्यों? बिकॉज, क्योंकि दे रिटर्न मोर वाटर, क्योंकि इसमें बनाए रखते हैं जो जल है, वाटर को अच्छे बनाए रखते हैं, उसका न्यूट्रिएंट, ठीक है। Then sandy soil and have better drainage, इसमें जो ड्रेनेज होते हैं, ठीक है ना, जो नालियाँ होते हैं बहुत अच्छे होते हैं, एरेशन बहुत अच्छे होते हैं, साथ ही साथ टीलेज जो प्रॉपर्टी होते हैं जिसको भू परिष्करण बोलते हैं, जुताई बोलते हैं, वो भी बहुत अच्छे होते हैं आपका, ठीक है। देन क्ले सोइल के कंपैरिजन में किसके, तो आपका लोमी सोइल में ये सब गुण आपका सबसे अच्छा लोमी सोइल में होता है, इसलिए लोमी सोइल को उत्तम माना जाता है जो कृषि उत्पादन के लिए, ठीक है, एग्रीकल्चर प्रोडक्शन के लिए। मोस्ट सूटेबल फॉर आपका, आपका मैक्सिमम जो क्रॉप होते हैं उसके लिए आपका जो सूटेबल होते हैं आपका लोमी सोइल होते हैं, suitable for most of crop, ठीक है, अधिकांश जो क्रॉप्स होंगे उसके लिए उत्तम माना जाता है आपका लोमी सोइल को। देन नेक्स्ट आगे बात करें हैवी सोइल। हैवी नाम से ही समझ में आ रहा है ना, heavy the clay soil impart cohesion. अब पहले तो हम सोचेंगे कोहेशन होता है क्या, तो कोहेशन क्या होता है? The force of attraction that binds the molecules of some kinds, ठीक है। मतलब क्या बताते हैं कि आपका जो कोहेशन होते हैं एक फोर्स होते हैं जिसमें क्या करते हैं, अट्रैक्शन करते हैं, ठीक है। क्या अट्रैक्शन करते हैं, मॉलिक्यूल्स, और उसको क्या करते हैं, वाइंड करते हैं, बांध के रखते हैं आपस में सेम काइंड्स के, ठीक है। जैसे वाटर एंड वाटर, ठीक है, वाटर एंड वाटर मॉलिक्यूल्स को क्या करते हैं, आपस में बंद के रखते हैं। इसलिए जो क्ले सोइल में होता है उसमें जो नमी की मात्रा वो ज़्यादा होता है, एक बार पानी देने से खेत में कम से कम दस बारह दिन तक देने की आवश्यकता नहीं होते हैं, ठीक है। तो इसलिए बोला जाता है कि ये जो आपका हैवी सोइल होता है, क्ले सोइल होता है, उसमें कोहेशन का जो, जो कैरेक्टर होता है वो पाया जाता है, मतलब आपस में जो वाटर का जो मॉलिक्यूल्स है उसको बांध के रखते हैं, ठीक है। इसलिए बोला जाता है कि the force of attraction that's binds the molecules of some kinds, ठीक है। एग्जाम्पल में आपका वाटर एंड वाटर मॉलिक्यूल्स, ठीक है। तो समझ में आ गया कि आपका जो कोहेशन होता है वो क्या होते हैं, ठीक है। The soil of impart cohesion and stickiness, और एक चिपचिपा टाइप का होते हैं, and texture fine, fine texture होते हैं to the soil, and induce resistant होते हैं to the passive of implement. Then other words, दूसरे शब्दों में इट्स मेक बनाते हैं सोइल हैवी। देन आगे this soil are suitable for cotton, rice और सोरगम। ये जो तीन क्रॉप है आपका कॉटन, राइस हो गया, सोरगम हो गया, इनके लिए बहुत ही सूटेबल माना जाता है हैवी सॉइल को, क्योंकि इनके लिए बहुत ही, राइस के लिए तो बहुत ही सूटेबल है क्योंकि उसमें वाटर की आवश्यकता होती है, ठीक है। और आपका क्ले सॉइल में न्यूट्रिएंट के जो कैपेसिटी है वो भी ज़्यादा होते हैं, ठीक है। और राइस के लिए वाटर की मात्रा बहुत ज़्यादा चाहिए तो क्ले जो सॉइल है बहुत ही सूटेबल माना जाता है। देन नेक्स्ट आगे है आपका लाइट सॉइल। अब लाइट सॉइल क्या होते हैं? लाइट मीन्स हल्का, सॉइल में सब जो न्यूट्रिएंट वगैरह की थोड़ा हल्का होगा, ठीक है। आपका लाइट सॉइल हल्का सॉइल। द कंपैरिजन क्या बता रहे हैं, the in comparison to clay soil sandy soil offer a light resistant to implement is called आपका लाइट सॉइल। जो आपका सैंडी सॉइल हो गया, क्ले, इसके कंपैरिजन में क्या होता है, इलाइट रेसिस्टेंट होते हैं, ठीक है। सो इसको हम क्या बोलेंगे, लाइट सॉइल। तो जो इलाइट रेसिस्टेंट होता है बहुत इंपॉर्टेंट है, लाइट सॉइल याद रखेंगे। और light soil suitable for groundnut, potato, tobacco and legumes, ठीक है। इतने जो क्रॉप है उसके लिए लाइट सॉइल बहुत ही सूटेबल होता है, ठीक है। अब ये याद रखना क्योंकि ग्राउंडनट, पोटैटो ये क्या होते हैं आपका सोइल के नीचे होता है, ठीक है। ग्राउंडनट कभी भी ऊपर नहीं होता, उसको जो फल बनते हैं वो नीचे होता है। पोटैटो भी आपका सोइल के नीचे बनता है, ठीक है। अब हमेशा जो भी क्रॉप्स, ठीक है, यदि कोई क्रॉप्स में फ्रूट या फल जो भी आपका नीचे बन रहा है, सोइल के अंदर बन रहा है, तो उसके लिए हमेशा लाइट सोइल की आवश्यकता। अब क्यों होता है, क्योंकि उसका जो लाइट सोइल क्या होता है, हल्का होने के कारण उसमें जो आपका फ्रूट बनेगा या फल बनेगा वो अच्छे से ग्रो पाता है, उसका साइज भी इंक्रीज होता है। अब हेवी सोइल में लगाएंगे तो कभी भी वो इंक्रीज नहीं होगा, ठीक है। हेवी और लाइट सोइल इसलिए बहुत ही सूटेबल माना जाता है आपका ग्राउंडनट, पोटैटो, ठीक है, तवे को, ठीक है। और यही तक था आज का सेशन। और सेशन कैसे लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स पर बताइए। नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलते हैं। Thank you.